So welcome back everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? और आई होप आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। और आज हमारी जो है 2020 तक की आखिरी वीडियो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो इसके बाद जस्ट आपकी मेहनत है, जो cic लाएगी नहीं लाएगी वो बाद की बातें हैं, बाकी अपना 100% तो काफ़ी लोग कहते रहते हैं भैया हमारा ये सिलेबस हो चुका है, वो सिलेबस हो चुका है, बट अब जो टाइम है तुम्हारा वो कुछ नया कॉन्सेप्ट पढ़ने का नहीं, बल्कि जो पढ़ चुके हो उसको रिवाइज़ करने का है, ठीक है। नहीं तो जो आता है वो भी जाएगा और जो नहीं आता वो तो जाएगा ही जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ में किसी भी तरफ से तुम्हें फ़ायदा उससे दिखेगा नहीं, ठीक है। तो इस समय मैं यही सलाह दूंगा कि जब एंड टाइम चल रहा है तो तुम मॉक टेस्ट दो और जहाँ जहाँ क्वेश्चंस में अटक रहे हो उन क्वेश्चंस को मतलब थोड़ा एनालाइज करो कि कहाँ पे अटके और कौन से कॉन्सेप्ट पे अटके, और उस कॉन्सेप्ट को फिर से रिवाइज करो अगर वो किया हुआ है। और प्रीवियस ईयर हो गई, प्रीवियस ईयर ट्राई कर सकते हो। इस तरीके से तुम अपना शेड्यूल करो और इस तरीके से कुछ करो कि ताकि जो तुम्हारी स्ट्रेटेजी है, एग्ज़ाम की स्ट्रेटेजी है, वो डेवलप कर पाओ तुम और उसी तरीके से अपने एग्ज़ाम में बैठो। ऐसा नहीं कि बिल्कुल फ्रेश माइंड के साथ हमें कुछ पता ही नहीं है, आज तक हमने पेपर ही नहीं देखा कि cic का पेपर कैसा आता है, ऐसे नहीं बैठना, ठीक है। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना। और इसी के साथ हम चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। तो जो पहला क्वेश्चन है वो हमें गिवन है, पेन ले लिया और यहाँ पे गिवन है कि split the square into 9 congruent. ये हमारे हमा, हमने जो नाइन्टीथ क्वेश्चन किया था उसमें भी ये सेम ही पैरा, पैरा क्वेश्चन था, ठीक है। तो अगर हम देखें तो जो ये अगर यहाँ पे एक स्क्वायर था, एक स्क्वायर से एक वाइट स्क्वायर से 8 वाइट स्क्वायर बने और एक ब्लैक बना, ठीक है। तो हर बार यही चीज़ें रिपीट हो रही हैं। तो अगर मैं इसके एक वाइट को मैं उठाऊंगा इस वाइट में, तो इसमें भी 8 वाइट होंगे और एक ब्लैक होगा, तो ये वाला डायग्राम बन जाएगा तुम्हारा, ठीक है। ये चीज़ समझ आनी चाहिए। तो इसका मतलब तुम्हारा क्या हुआ कि जो वाइट की जो नंबर ऑफ वाइट स्क्वायर्स हैं वो तुम्हारे 8 टाइम्स 8 टाइम्स 8 ऐसे करके जाएंगे जितने एन टाइम्स, अगर तुम एन टाइम्स इसको लेके जा रहे हो इटरेशन को, ठीक है। तो इसका मतलब एनथ इटरेशन में जो इसकी वैल्यू होगी वो होगी 8 की पावर एन। ये किसकी वैल्यू है? वाइट स्क्वायर की।
और इतना हम आसानी से देख सकते हैं कि इसमें three, three into three square है, मतलब नाइन है, इसमें तुम्हारे कितने हैं, नाइन इंटू नाइन एटी वन, ठीक है। तो ये जो है नाइन की पावर एन जो है ये टोटल स्क्वायर है, ठीक है। तो हमसे कौन सी इटरेशन पे पूछा है, फिफ्थ इटरेशन पे। तो एट की पावर फाइव क्या होता है, three to seven six eight, और जब तुम नाइन की पावर फाइव निकालोगे वो तुम्हारा आ जाएगा फाइव नाइन जीरो फोर नाइन। और जब इन दोनों का डिफरेंस निकालोगे वही तुम्हारा ब्लैक होगा, नंबर ऑफ ब्लैक स्क्वायर्स, तो वो हम माइनस जब करेंगे five nine zero four nine में से थ्री टू सेवन सिक्स एट, तो तुम्हारा आंसर आ जाएगा टू सिक्स टू एट वन। और हमसे पूछा क्या है, इस वाइट का और ब्लैक का रेशियो, तो वो कितना आ गया, आ, ये रहा फ्री स्पेस, ऊपर लिख देता हूँ मैं, which is three two seven six eight ratio two six two eight one, and that is the correct answer of this question. और इसी के साथ हम चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये जो है हमारा वही पैरा वाला क्वेश्चन है और इसमें हमसे क्या पूछा है, probability of choosing a white square at nth iteration at n time n tends to infinity. तो हमने देखा था कि वाइट की अमाउंट कितनी है, एट की पावर एन, और टोटल कितने हैं, नाइन की पावर एन पिछले क्वेश्चन में, ठीक है। तो इसका रेशियो हमसे पूछा है जब एन टेंड्स टू इनफाइनाइट है, तो ये बन गया तुम्हारा एट बाय नाइन की पावर एन, और वन से जो एट बाय नाइन है वो वन से छोटा है, जीरो से बड़ा है, तो जीरो से वन की पावर एन, और जब एन टेंड्स टू इन्फिनिटी है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, zero. And that is the correct answer of this question. और इसी के साथ हम चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये हम आ गए हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे हमें क्या कह रखा है, there are two unmarked jugs. हमें नहीं पता कौन सा जग, मतलब, मतलब जग में कितना पानी भरा हुआ है हम ये नहीं देख सकते। अगर तुम देखो कि, बाद में क्वेश्चन के बीच में कहना चाहो कि भैया हमें पता है कि आधा भर चुका है, हमने थोड़ा देख लिया, ऐसे ऐसे नहीं देख सकते, ठीक है। तो there are two unmarked jugs of capacity two by three and five by four. Because they are unmarked, water can be poured from one jug to another until the initial jug is empty or the other is full. The unwanted water will be wasted into a sink for there are no other containers. After some pouring, filling, wasting, exactly 1 liter of water is measured in the bigger jug with the other empty. Using the minimum amount of water, हमें ये चीज़ें बतानी है। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है the number of, the number of times an empty jug is filled from the faucet. तो देखो यार, मेरे को ना एक दिक्कत है कि फाइव बाय फोर जो है ना, ये फाइव बाय फोर और टू बाय थ्री मेरे को अजीब से लगेंगे कि यार इनमें से मैं माइनस करूँगा, तो मैं क्या करता हूँ ना, इन दोनों को 12 से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो 12 से मल्टीप्लाई करूँगा फाइव बाई फोर को तो कितना हो जाएगा 15, और जब मैं इसको टू बाई थ्री को फोर, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आ जाएगा 8। और अगर इसी के अमाउंट में हमसे 1 लीटर यहाँ से पूछा था, अगर ये 1 लीटर है तो 1 लीटर अगर मैं 15 और 8 और इन रेशियो को इस तरीके से लिया है तो वो कितना हो जाएगा 12 लीटर। 1 लीटर का मतलब 12 लीटर है इसके हिसाब से। अब इतना आसान सा थोड़ा सा दिख रहा है कि हाँ भाई 15 लीटर का एक जग है बड़ा वाला, एक छोटा जग है 8 लीटर का, और हमें बड़े वाले जग में 12 लीटर पानी भरना है, ऐसा हमारा कोई क्वेश्चन है, ठीक है। अब इससे मतलब तुम्हें रेशो वाले में चलना है तो रेशो वाले में भी चल के देख सकते हो, लेकिन काफ़ी अजीब सी चीज़ें आएंगी, like five by four minus two by three करोगे कभी, फिर उसके बाद भी तुम्हें माइनस प्लस करने पड़ेंगे, तो काफ़ी दिक्कत वाली चीज़ होगी, ठीक है। तो हम क्या है इसे नेचुरल नंबर में कन्वर्ट कर, हमने इसे नेचुरल नंबर में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब हम शुरू करते हैं। हम मान लेते हैं कि इनिशियली इन दोनों में, दोनों ही कंटेनर में पानी नहीं है, ठीक है। तो जो एक्स कोऑर्डिनेट है मैं मान के चल रहा हूँ, यहाँ पे जो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दे रखे हैं ऊपर क्वेश्चन में, उसको साइड छोड़ दो। अब जो मैं बता रहा हूँ इसको अलग से देखना है, ठीक है। तो जो बड़ा वाला जग है उसमें ज़ीरो पानी था, ज़ीरो लीटर पानी था, छोटे वाले में भी ज़ीरो था। तो ये जो है तुम्हारा बता रहा है ये बड़े वाले जग में बिग वाला, और ये वाला बता रहा है स्मॉल वाले जग में, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि बड़े वाले जग में मैंने 15 लीटर पानी भरा, ठीक है, और उस समय छोटे वाले जग में कुछ नहीं था। फिर मैंने क्या किया, 15 लीटर पानी में से 8 लीटर इसमें डाल दिया, तो यहाँ पे कितना बचा 7, और 8 लीटर मैंने इसमें डाल दिया। अब 8 लीटर को मैंने फेंक दिया, तो मेरे पास बड़े वाले जग में बचा 7 और छोटे वाले जग में बचा 0। अब मैंने क्या किया, बड़े वाले जग में से जितना भी पानी था वो छोटे वाले जग में ट्रांसफ़र कर दिया, तो इससे क्या हुआ कि बड़े वाले जग में 0 हो गया और छोटे वाले जग में 7 हो गया। फिर मैंने क्या किया कि बड़े वाले जग को फिर से 15 लीटर भर दिया, ठीक है, और छोटे वाले जग में 7 है ही। अब मैंने क्या किया, 15 लीटर में से 1 लीटर फिर से छोटे वाले में भर दिया, उससे वो फुल हो जाएगा क्योंकि, तो मैं यहाँ पे आ जाएगा 14,8। अब 8 को मैंने फिर से फेंक दिया, ठीक है, तो वो हो गया तुम्हारा 14,0, ठीक है। अब ये 14 को मैंने छोटे वाले छोटे वाले जो मग है उसमें डाला, तो ये कितना हो गया 6,8। और जब तुम इसी तरीके से चलते जाओगे तो मैं पूरी एक सीरीज लिख देता हूँ किस तरीके से चलेगी तुम्हारी। Zero comma six, fifteen comma six, thirteen comma eight, Thirteen comma zero, five comma eight, zero comma five, fifteen comma five और एट द एंड तुम्हारा आ जाएगा ट्वेल्व कॉमा एट और एट को हम फेंक देंगे और ये आ जाएगा ट्वेल्व कॉमा ज़ीरो। ठीक है, तो हमारे ये जो ये था ये बिग वाला था और बिग वाले में हमें बारह लीटर पानी चाहिए था, बारह लीटर आ गया और छोटा वाला खाली चाहिए था, छोटा वाला खाली आ गया। ठीक है, तो ये पूरी एक सीरीज है जिस तरीके से हमें ये जो है ट्वेल्व लीटर भरना पड़ेगा। अब हमसे क्वेश्चंस क्या पूछे हैं, the number of times an empty jug is filled from the faucet is. तो देखो एक बार तो मैंने यहाँ पे पानी भरा था पंद्रह लीटर, एक बार मैंने यहाँ पे पंद्रह लीटर भरा था, एक बार यहाँ भरा था पंद्रह लीटर और एक बार मैंने यहाँ भरा था। तो टोटल आ, कितनी बार मैंने ये पानी भरा, चार बार। ठीक है, तो चार जो है इस वाले पार्ट का आंसर हो गया। अब ये क्वेश्चन दोनों एक ही पैरा के थे तो ये अलग अलग क्वेश्चन गिवन है मतलब पेपर में तो, लेकिन मैंने एक ही साथ लिख दिए। ठीक है, और the number of times a full jug is emptied into the sink is, कितनी बार हमने पूरा जग भर के उसको फेंका। तो देखो जितनी जितनी बार आठ आए हैं वो वो हमने फेंका है, तो एक बार आठ, एक दो तीन चार पाँच और एक छः, तो सिक्स टाइम्स जो है हमने पूरा मग भर के उसे फेंका है। ठीक है, तो इन दोनों के आंसर करेक्ट आ चुके हैं और इसी के साथ हम चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये हम आ गए आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे और यहाँ पे एक कुछ गेम दे रखी है माइनस्वीपर, मैंने तो आज तक नहीं खेली, ठीक है, और इस क्वेश्चन को करने के लिए ज़रूर मैंने थोड़ा सा हाथ पैर मारा, ठीक है, और थोड़ी सी वो गेम मैंने सीखी और मैंने ट्राई किया कि यार बन जाए क्वेश्चन, लेकिन अब दिक्कत क्या अड़ रही है इस क्वेश्चन में कि ना लास्ट में जाकर के कुछ कुछ पॉइंट्स जो हैं वो अड़ जा रहे हैं। अब मेरे को नहीं पता कि उसमें वो वैल्यूज में इसमें कुछ दिक्कत दे रखी है या मैं ही गलत हूँ, मे बी मैं ही गलत हूँ, ठीक है, तो मैं अपने आप को सही नहीं बता रहा हर बार, तो मैं भी इसमें गलत हो सकता हूँ। अगर किसी का हो जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है, तो प्लीज़ मेरे को इंस्टाग्राम पे भेज देना या जैसे भी, ठीक है, तो मैं उसको कमेंट सेक्शन में पिन करवा दूंगा और उससे बाकी लोगों की हेल्प हो पाएगी। ठीक है, तो मेरे से इस मेरे को इसमें थोड़ी सी दिक्कत लगी, तो वैसे भी गेम जो है ये अजीब सी गेम है और मैंने काफ़ी ट्राई किया, देन ऑल्सो नहीं हुआ, तो आप ही पे छोड़ देते हैं वाला क्वेश्चन। ठीक है, और इसी के साथ हम चलते हैं अगला वाला जो पैरा बेस्ड क्वेश्चन है, इसके ऊपर दो क्वेश्चन थे, हम उन दोनों क्वेश्चन को छोड़ रहे हैं। ठीक है, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये हम आ गए आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे हमें क्या दे रखा है, letter A to H represent number one to eight, not necessarily in that order. When the letters are replaced by the correct number, all the sum must be correct. The sum are solved strictly left to right, up to down. अब देखो यहाँ पे एक और चीज़ रखी है कि थ्री प्लस वन टाइम्स नाइन, ये अगर हमें वैसे लिखना हो तो हम क्या लिखते हैं इसको, मतलब बारह देखते, लेकिन इसमें क्या करना है हमें लेफ्ट से राइट की तरफ चलना है। तो थ्री प्लस वन फोर हुआ और फोर टाइम्स नाइन थर्टी सिक्स, इसका आंसर ट्वेल्व नहीं होगा, ठीक है, उन्होंने पहले से स्पेसिफाई कर रखा है। और इसी तरीके से ऊपर के नीचे, ऊपर से नीचे की तरफ भी जब तुम जा रहे हो तो इसी तरफ से इसी तरीके से चलना है। अब इस टाइप के क्वेश्चंस में होता क्या है कि ना जो मल्टीप्लाई और डिवाइड वाली चीज़ें होती है ना वो तुम्हें जल्दी से पकड़नी चाहिए। क्यों पकड़नी चाहिए उसका रीज़न बताता हूँ। देखो पहली बात, मैं अगर मेरे को एज अ फ्रेश क्वेश्चन ये दिया जाए और मेरे को स्टार्ट करना हो तो मैं इसमें ढूंढूंगा कि कहीं पर क्रिटिकल पॉइंट्स आ जाएं। लाइक like, मैं इस वाली रो को पकड़ूंगा सबसे पहले, ठीक है, सी नाइन और H is equal to forty five. ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मेरे को दिख रहा है कि नाइन फाइव या फोर्टी फाइव, एक पाँच ही है जो इसको फोर्टी फाइव लेके आ सकता है, तो नाइन फाइव और वन तीन पेयर ये बन सकते हैं। तो अब या तो C जो है वो वन है या C जो है वो फाइव है, या हम कह सकते हैं H जो है या तो वो वन है या H जो है वो फाइव है। अब दूसरी चीज मैं देखता हूँ कि अगर मैं H को वन ले लेता हूँ, मान लो मैंने H को वन ले लिया, तो F प्लस जी की वैल्यू तुम सोच के देखो कि मैक्सिमम कितनी हो सकती है कि मैं मान लो F और G में से किसी एक को आठ ले लूँ और दूसरे वाले को मैं मतलब सेवन ले लेता हूँ, ठीक है, तो आठ सात पंद्रह, पंद्रह इंटू एक, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह आ जाएगा, लेकिन हमें यहाँ तो पैंतीस चाहिए ना, तो इसका मतलब कंफर्म है कि h की वैल्यू तो फाइव आने वाली है, ठीक है, h की वैल्यू फाइव आने वाली है और c की वैल्यू जो है तुम्हारी वन आने वाली है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को मतलब मल्टीप्लाई डिवाइड, मैं तो इन्हीं को ढूंढता हूँ सबसे पहले, वो ढूंढ के करना होता है। अब जैसे सेकंड क्रिटिकल पॉइंट ढूंढना हो तो मैं तुम्हें पता है क्या कहूँगा, ये कॉलम टू देखो, अगर तेईस में से नौ घटा दूंगा तो कितना आएगा फोर्टीन, और फोर्टीन क्या होता है सेवन टाइम्स टू। अब डी और ई में से कोई एक सेवन है दूसरा दो है, इस तरीके से चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है। अब तुम अगर मान लो कॉलम वन को लेकर के बैठ गए, A plus B plus C is equal to fifteen है, अब तुम तो उसमें कुछ भी वैल्यू डालते रहो, मतलब कितने सारे पेयर्स बन जाएंगे तुम्हारे। तो शॉर्टेस्ट तरीका जो होता है वो इसी तरीके से किया जाता है। तो मैं डायरेक्टली अब बताता हूँ कि एट द एंड जब तुम इसे सॉल्व करोगे तो क्या आंसर आ रहे होंगे। तो ए की वैल्यू जो है तुम्हारी एट द एंड एट आ जाएगी, और जो तुम्हारी डी की वैल्यू है वो तुम्हारी टू आ जाएगी, जो एफ की वैल्यू है वो आ जाएगी थ्री, जो जी की वैल्यू है वो आ जाएगी तुम्हारी फोर, जो ई की वैल्यू है वो तुम्हारी आएगी सेवन, और जो बी की वैल्यू है वो तुम्हारी आएगी सिक्स, और बाकी सी और एच हमने निकाल के देख ही लिए हैं, ठीक है। और इसी के साथ जो तुम्हारे बाकी आई थिंक इसके ऊपर चार क्वेश्चंस थे और सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। किसी में ए की वैल्यू पूछे, किसी में बी की वैल्यू पूछे, किसी में ए बी सी डी की वैल्यू पूछे, इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे हैं। जब तुम्हें ए बी सी डी सब पता चल चुके हैं तो सारे आंसर आराम से हो जाएंगे, ठीक है। इसी के साथ आज की वीडियो होती है ख़त्म। नॉट ओनली आज की वीडियो बट ये जितनी सीरीज़ हमने अप्रॉक्स एक महीने पहले स्टार्ट की थी वो सीरीज़ होती है ख़त्म। मतलब इसके पीछे जो माइंड था वो ये था कि जिस समय मैंने प्रिपरेशन करी थी, लाइक मेरे को मैंने एक महीने डेढ़ महीने के अंदर प्रिपरेशन करी थी cic की, और उस समय मेरे को प्रीवियस ईयर जब करने थे तो प्रीवियस ईयर जब यूट्यूब पे सर्च किया या कुछ भी किया तो कहीं कुछ नहीं मिला, ठीक है। और एक एक क्वेश्चन को मतलब जैसे कि अगर मैं किसी क्वेश्चन पर अटक गया अब उसको ढूंढना पड़ रहा है, और एक जब जिस स्टेज पर अभी तुम हो उस समय पे टाइम बर्बाद होना वो बड़ा ही बेकार चीज़ हो जाती है, ठीक है। तो माइंड में था कि कुछ इस तरीके से एक सीरीज़ होए जिसमें कि आगे के जो जूनियर्स हैं उनकी हेल्प हो सके, ठीक है। I know कि मैंने कई जगहों पे गलतियां की होंगी, किसी सॉल्यूशन में मैंने कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी हो या किसी क्वेश्चन में कोई अप्रोच मैंने डिफ़िकल्ट ले ली हो या कुछ गलत ही कर दिया हो, ठीक है। हो सकता है ये चीज़ें हैं और मैं मानता हूँ उन चीज़ों को। लाइक फर्स्ट टाइम था जब मैंने वीडियो रिकॉर्ड करी थी या जो भी थी, तो एक शुरुआत में नर्वसनेस, उसके बीच में मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करना, तो वो थोड़ा सा आ, समझ सकते हो कि डिफ़िकल्ट हो जाता है। बट फिर भी कहीं ना कहीं ये चीज़ें तुम्हें हेल्प करेंगी। ऐसा तो नहीं है सारे क्वेश्चंस मैंने गलत किए हैं, ठीक है, काफ़ी सारे मैक्सिमम जो हैं सही होंगे और वो काफ़ी तुम्हारी हेल्प करेंगे। नॉट ओनली इन 2021, आगे के भी जो लोग देखेंगे मे बी वो इस पूरी सीरीज़ का फ़ायदा उठाएंगे। इसी आशा के साथ मैं मतलब इस पूरी सीरीज़ की सीरीज़ को ख़त्म करते हैं और फिर कभी मिलेंगे अगर कॉलेज तुम आते हो तो, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।